Hey my dear students, this is Saloni Pandey and I welcome you all to Magnet Brains, the only channel where you get complete CBSE courses from kindergarten to class 12. साथ ही साथ में NTSE, Olympiad, NCERT Exemplar, Hindi medium, English medium और सभी स्टेट बोर्ड के वीडियोस, और ये सब कुछ मिलता है आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि 100% free online education without any paid subscription. आपको यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। आपको दो लेक्चर्स के बाद में ऐसा बिल्कुल नहीं कहा जाता कि आपको आगे के लेक्चर्स देखने के लिए कोई पेमेंट करना है, क्योंकि सब कुछ है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। सो आज के हमारा ये जो लेक्चर है ये बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये क्यों है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट? क्योंकि आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा एक new chapter, that is chapter number 3, environment and society. अभी तक हम जो भी सारी चीजें पढ़ रहे थे, मतलब आपने बुक 1 पढ़ी, that is introducing sociology, आपने उसमें Sociology के बारे में जाना कि एग्जैक्टली Sociology में हम क्या करते हैं। सो आपने जो है सोसाइटी के बारे में पढ़ा, आपने देखा कि सोशल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, इकोनॉमिक है, रिलीजियस है, फैमिली है, किनशिप है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपने सोशल इंस्टीट्यूशंस को पढ़ा, आपने टर्म्स कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं Sociology में उन्हें आपने समझा, सोशल रोल्स हो गए, सोशल कंट्रोल हो गए, कल्चर क्या होता है, सोशलाइजेशन क्या होता है, rural areas, urban areas, etcetera etcetera. मतलब एज अ होल आपने हर एक चीज सोसाइटी के बारे में पढ़ ली है, हर एक चीज को आपने समझ लिया है। अब हमने स्टार्ट करी book 2, that is Understanding Society. इस बुक में आपने क्या सारी चीजें पढ़ी कि एग्जैक्टली जो है कैसे सोसाइटी में इनइक्वालिटीज होती हैं, सोसाइटी वर्क कैसे करती है, आपने उसको समझा। अब ये जो चैप्टर है ये बहुत ज्यादा जो है मतलब बहुत डिफरेंट तो नहीं है, बहुत डिफिकल्ट भी नहीं है, बहुत ज्यादा रिलेटेड चैप्टर है, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि इस चैप्टर में आ जाता है आपका Environment. अभी तक आप सोसाइटी के बारे में जान रहे थे, आप सोसाइटी को पढ़ रहे थे, सोसाइटी को समझ रहे थे और आपने समझ भी ली सोसाइटी। बट Environment और सोसाइटी इन दोनों का क्या एक कनेक्शन है? मतलब Environment तो आप जो है थर्ड फोर्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि Environment होता है हमारा नेचर होता है, हमारी इकोलॉजी होती है, हमारा फिजिकल वर्ल्ड होता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये सारी चीजें आप पढ़ते हुए आ रहे हैं। अब आपको इस Environment को अपनी सोसाइटी से कनेक्ट करना है। अभी तक आपने जो भी सारी चीजें पढ़ी, अच्छा देखो, 11th sociology book 2 Understanding Society chapter number 3 environment and society, ये हम आज से स्टार्ट कर रहे हैं। और आज के हमारे इस लेक्चर में हम इस चैप्टर का एक इंट्रोडक्शन, एक ओवरव्यू देखने वाले हैं कि बेसिकली ये जो चैप्टर है ये क्या सारी चीजें आपको बताना चाह रहा है। ठीक है, अब मैं वापस अपने पॉइंट पर आ जाऊं Environment पर, कि सोसाइटी को आपने समझा और आपने देखा कि हर एक चीज, चाहे कुछ भी हो, कोई भी इंस्टीट्यूशन हो, आपकी डेली लाइफ, आपका डेली रूटीन, आपकी पूरी लाइफ एज अ होल, आपकी फैमिली, रिलीजन, कास्ट, हर एक चीज Sociology में पढ़ी जाती है। ये एक चीज आपने देखी।
मतलब कि आपको सोसाइटी में स्टडी किया जाता है, आपसे सोसाइटी बनी है और इस सोसाइटी को आप ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। मतलब अगर किसी ने Sociology नहीं पढ़ी है तो भी उसको थोड़ा बहुत सोसाइटी के बारे में पता होता है, उसको नॉलेज होता है। यहाँ पर आप Sociology में सोसाइटी को पढ़ रहे हो। अब हम बात करें Environment की, सोसाइटी जिसमें हम रहते हैं, Environment जो हमारे आसपास में है, ठीक है, हमारा जो नेचर है, जो हमारा फिजिकल वर्ल्ड है, जो हमारी इकोलॉजी है, इसकी बेसिकली हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। क्लियर है, समझ में आ रहा है ना मैं क्या सारी चीजें बोल रही हूँ कि सोसाइटी जिसमें आप रहते हो और इस सोसाइटी को आप पढ़ते हो, that is Sociology. Environment जो आपके आसपास में है, जो आपका नेचर है, that is your Environment. अब आपके जितने भी आसपास चीजें हैं उसको आप ऑब्जर्व करो, ठीक है, आप जस्ट उसको देखो, आप ऑब्जर्व करो। जैसे फॉर एग्जांपल आप स्टूडेंट हो, आप स्कूल में रहते हो, क्लास में हो, आपके आसपास क्या सारी चीजें हैं, या फिर आप ये मेरा वीडियो देख रहे हो, ठीक है, आप मोबाइल पर देख रहे हो, लैपटॉप पर देख रहे हो, जिस भी चीज पर देख रहे हो, आपके आसपास जो सारी चीजें हैं उसको समझो, उस चीज को देखो। जैसे फॉर एग्जांपल आपका स्कूल है, स्कूल में आपका क्लासरूम के अंदर जो है आप बैठे हो, आपके पास में स्कूल बैग है, आपके पास में यूनिफॉर्म है, डेस्क है जिस पर बैठ के आप जो है लिखते हो, चेयर है, टेबल है, पेन है, पेंसिल है, इरेजर है। आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं मोबाइल पर, घर में बैठे हैं, जस्ट सपोज आपके घर में भी फर्नीचर दिया हुआ है, साथ ही साथ में जो है आपने बहुत सारी ऐसी चीजें लगाई होंगी जिससे आपका घर बहुत ज्यादा खूबसूरत लगता होगा। मतलब फर्नीचर तो है ही, साथ ही साथ में पेन, पेंसिल, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, हर एक चीज, हर एक चीज, ठीक है। इन सारी चीजों को आप देख रहे हो, आप समझ रहे हो ये सब कहाँ से आया है, कहाँ से ये चेयर बनी है, कहाँ से ये पेन आपके पास में है, आप जो यूनिफॉर्म पहन रहे हो वो कहाँ से बन के आती है, ये सारी चीजें कहाँ से आ रही हैं आपके पास में। अच्छा, इन्हें आप सोसाइटी में क्यों पढ़ रहे हो? आप सोसाइटी में रह रहे हो, सोसाइटी के हर एक चीज को आप जानते हो, सोसाइटी कैसे रन होती है, सोसाइटी कैसे सर्वाइव होती है, हर एक चीज को आप जानते हो, आप समझते हो, ठीक है, इतना आप जानते हो। अब जो भी चीज आप यूज कर रहे हो वो कहाँ से आ रही हैं सारी चीजें? So that all comes from your environment, from your nature. That means the source of each material object lies in nature. हर एक मटेरियल ऑब्जेक्ट नेचर से आया हुआ है। आपकी पेंसिल है, नेचर से आई है, काय से बनी हुई है, कैसे बनी है। आपकी चेयर, चेयर का ही एग्जाम्पल ले लो, आपकी वो चेयर कैसे बनी है, कहाँ से वो ट्रीज से जो है करते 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 कहाँ तक हम पहुंचे, हर एक चीज को हम डिस्कस करेंगे। सो बेसिकली जो भी मटेरियल ऑब्जेक्ट्स हैं सारी चीजें नेचर में लाई करती हैं, and that nature is your environment, ठीक है। हर एक मटेरियल ऑब्जेक्ट का सोर्स कहाँ से है? नेचर से है। ये मैं आपको यहाँ पर बताना चाह रही थी। अब हम इस नेचर से कैसे हमारी इस सोसाइटी को कनेक्ट करने वाले हैं, ये हम यहाँ पर समझेंगे। So every day we use objects whose production draws upon natural resources from around the world. Daily हम कुछ ना कुछ चीजों को यूज करते हैं। आपका स्कूल बैग, चेयर, ये तो मैंने आपको एग्जांपल दे दिए, और ऐसे ढेर सारे एग्जांपल। आप सोचो कि आप दिन भर में कितनी चीजों को यूज करते हो। मटेरियल ऑब्जेक्ट्स की हम बात कर रहे हैं, किसकी हम बात कर रहे हैं?
आपके मटेरियल ऑब्जेक्ट्स की, हर एक चीज। अब आप जितनी भी चीजें यूज करते हो उनका जो प्रोडक्शन है वो नेचुरल रिसोर्सेज से होता है। आपने नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में पढ़ा है ना, जो भी रिसोर्सेज हमें नेचर से मिले हुए हैं, लाइक फॉर एग्जांपल आपके ट्रीज हो गए, आपका वाटर हो गया, एयर हो गई, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सारे आपके नेचुरल रिसोर्सेज के अंदर आते हैं। नेचुरल रिसोर्सेज में renewable, non renewable, etcetera etcetera बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं। तो हम वो फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ क्लास वाली साइंस पर नहीं जाएंगे। यहाँ हमारा जो मतलब मोटिव है, हम किस एक चीज को पढ़ रहे हैं, हम सोसाइटी को पढ़ रहे हैं। इस सोसाइटी में एनवायरमेंट कहाँ से आ गया, एनवायरमेंट को सोसाइटी से कैसे कनेक्ट करोगे, ये हमको यहाँ पर इस चैप्टर में समझना है। साइंस आई होप आपको सारी पता होगा, मतलब आपको सब पता होगी कि एग्जैक्टली नेचर क्या होता है, नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं, कौन कौन से रिसोर्सेज होते हैं। आप 11th क्लास में आ चुके हो, इतना तो मैं आपसे एक्सपेक्ट करती हूँ कि ये चीजें आपको पता होंगी और डेफिनेटली आपको पता होंगी। अब जैसे मैंने आपसे कहा कि एक चेयर है आपकी क्लासरूम में, किस चीज से बनी है वो चेयर? वुड से बनी है, उसमें आयरन नेल्स यूज हुई है, उसमें ग्लू यूज हुआ है, उसमें वार्निश यूज हुआ है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, एक चेयर जो है जिस पर आप बैठे हो, जैसे फॉर एग्जांपल आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो, आप किस एक चीज पर बैठे हो, सोफा सेट पर बैठे हो, आप अपने जो है मान लीजिए बेड पर बैठे हुए हो, आप चेयर पर बैठे हुए हो, वो किस एक चीज से बनी? वुड से बनी। उसमें क्या सारी चीजें यूज हुई? उसमें आयरन नेल्स यूज हुई, उसमें ग्लू यूज हुआ, उसमें वार्निश, ये सारी चीजों को यूज किया गया। वुड कहाँ से आया, आयरन नेल्स कहाँ से आई, वार्निश कहाँ से आई, ये चेयर आप तक कहाँ से पहुंची? वुड तो यूज हुआ है, मतलब कि जो है हम कहीं ना कहीं फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं, हम ट्रीज की बात कर रहे हैं। मतलब इस चेयर की जर्नी स्टार्ट कहाँ से हुई? तो सबसे पहले फॉरेस्ट से, फॉरेस्ट से टी ली, मतलब जो ट्रीज हैं उनको हमने लिया, फिर उसके बाद में जो है ये कहाँ पहुंचेगी, जो मैन्युफैक्चरिंग होगी वहां पर पहुंचेगी, वहां पर इसको वुड को कट किया जाएगा, फिर इसके बाद में नेल्स को जो है आयरन नेल्स वगैरह को, ग्लू को, जितनी भी चीजें रिक्वायर्ड हैं उन्हें यूज किया जाएगा। और इसके बाद में जब ये कंप्लीट हो जाएगी तो इसको जो है मतलब किसी एक चीज के थ्रू ट्रांसपोर्ट करके, उस ट्रांसपोर्ट में क्या सारी चीजें लगेंगी, मतलब एक तो मैन्युफैक्चरिंग में इलेक्ट्रिसिटी तो लगेगी ही, डीजल होगा, ट्रेड की फैसिलिटीज, टेलीकम्युनिकेशन, ये सारे प्रोसेस जब हो जाएंगे तब वो चेयर आप तक पहुंच जाएगी। ठीक है, मतलब इतना लंबा प्रोसेस, इतनी लंबी जर्नी। फॉरेस्ट से टी लिया, उस ट्री लिया, उसको मैन्युफैक्चर किया, मैन्युफैक्चर करने के बाद में उसको जो है डिस्ट्रीब्यूटर को दिया, डिस्ट्रीब्यूटर ने होलसेलर को दिया, होलसेलर ने जो है रिटेलर को दिया, रिटेलर से आप तक पहुंची। इस पूरे प्रोसेस में ट्रांसपोर्टेशन भी लगा, डीजल पेट्रोल जो है वो भी लगा, इलेक्ट्रिसिटी भी लगी, टेली कम्युनिकेशन भी हुआ, बिना कम्युनिकेशन के कोई चीज नहीं हो सकती, और साथ ही साथ में ट्रेड भी हो रहा है। तो ये जो एक पूरी जर्नी है कहां से स्टार्ट हुई? नेचर से स्टार्ट हुई, कहां पहुंची? आपके पास में। आप किसके पार्ट हो? आप सोसाइटी के पार्ट हो। आया समझ में? क्या एक चीज का कनेक्शन हम यहां पर बनाने की कोशिश कर रहे हैं? Along the way, it has passed through the hands of loggers, carpenters, supervisors, managers, transporters, traders and those in charge of buying school furniture.
अब हम बात कर लें आपके स्कूल की। आपके स्कूल में मान लो ये चेयर आई हुई है, तो ये जो पूरा प्रोसेस था फॉरेस्ट से लेके स्कूल तक पहुँचने तक का, उसमें कितने लोग इन्वॉल्व थे? तो एक तो जो लॉगर्स होंगे, जो कारपेंटर होंगे, जो इस सारे काम को सुपरवाइज करेंगे, जो मैनेजर होंगे, जो ट्रांसपोर्ट कर रहे होंगे, जो ट्रेड कर रहे हैं चेयर के उसमें, मतलब चेयर्स को सेल आउट ही कर रहे हैं, ट्रेड ही हो रहा है ना, सो ट्रेड जो लोग कर रहे हैं और आपके स्कूल से जो भी फर्नीचर को बाय कर रहे हैं, ये सारा प्रोसेस इसमें इंक्लूडेड था। अब याद करो आप चैप्टर वन और चैप्टर टू पढ़ चुके हो। चैप्टर वन आपने पढ़ा social structure, stratification and social processes in society. Chapter two आपने पढ़ा social change and social order in rural and urban society. आपने सोशल ऑर्डर और सोशल चेंज जब रूरल और अर्बन सोसाइटीज में पढ़ा तो आपने ऑक्यूपेशन के बारे में पढ़ा कि जो हमारी अर्बन या रूरल सोसाइटीज होती है वहां पर किस तरह की ऑक्यूपेशंस होती हैं। क्लियर है? आपने उसमें carpenter, weaver, trader, supervisor, manager etcetera etcetera ये सारी चीजों के बारे में भी डिस्कस किया हुआ है। आपको पता है कि ये सारी ऑक्यूपेशंस भी होती हैं और ये ऑक्यूपेशंस कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने कास्ट सिस्टम पढ़ा हुआ है तो कास्ट सिस्टम जो होता है वो आपकी ऑक्यूपेशन को डिफाइन करता है कि आप किस ऑक्यूपेशन में होगे, आप क्या काम करोगे, ये सारी चीजें जो है कास्ट सिस्टम के अंदर से होती हैं। सो बेसिकली यहाँ पर आपको क्या बताया जा रहा है कि ये पूरी सोसाइटी इसमें इन्वॉल्व है और नेचर इसमें इन्वॉल्व है, इसीलिए हम यहाँ पर Environment and Society को डिस्कस कर रहे हैं। आया यहाँ तक मेरी बात समझ में कि कितने लोग इन्वॉल्व हैं, नेचर सोसाइटी किस तरह से एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड है, ना केवल रिसोर्सेज को लेके बल्कि और भी बहुत सारी चीजों को लेके। यहाँ आपको सिर्फ एक रिसोर्सेज का एग्जांपल दिया गया था, लेकिन और भी बहुत सारी चीजों को लेके Environment और सोसाइटी एक दूसरे के साथ में क्लोज रिलेशनशिप में है, कनेक्टेड है। कैसे है? Close relationship and connected. Clear है? अब आप इस चैप्टर में, in this chapter we will study social relationships with the environment as they have changed over time and as they vary from place to place. अब आपने देखा है कि Environment तो पहले से ही है, सोसाइटी भी बहुत पुरानी है, मतलब ऐसा नहीं कि सोसाइटी जो है नई नई बनी हुई है, सोसाइटी बहुत पहले से, इवन प्रिमिटिव टाइम्स, जब मतलब जब प्रिमिटिव ह्यूमैनिटी थी तब से कम्युनिटी का कंसेप्ट आ चुका था, प्रिमिटिव कम्युनिटी जिसे हम कहते हैं, और धीरे धीरे सोसाइटी जो एज अ सोशल मतलब एज अ एंटिटी जो है वो बनना स्टार्ट हो जाती है। Environment हमेशा से ही था, Environment नहीं होता तो शायद हम भी नहीं होते। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे सोशल रिलेशनशिप Environment के साथ में, और ये रिलेशनशिप कैसे टाइम टू टाइम चेंज होती गई है, कैसे प्लेस टू प्लेस वरी होती गई। मतलब इन शॉर्ट जो हम स्टार्टिंग से पढ़ते हुए आ रहे थे कि sociology is the scientific study, आप यहाँ साइंस के थ्रू ही समझने वाले हो हर एक चीज को कि Environment सोसाइटी कैसे एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड है, and it is important to analyse and interpret such variations in a systematic way. तो ये जो पूरी वेरिएशंस, ये जो पूरा हम मतलब समझने की कोशिश कर रहे हैं Environment और सोसाइटी को, उसे सिस्टमैटिक वे में हम यहाँ पर जो है एनालाइज करेंगे, इंटरप्रेट करेंगे।
There are many urgent environmental problems that demand our attention. बहुत सारी ऐसी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं जो हमारे अटेंशन की डिमांड करती हैं, जिसकी तरफ हमें ध्यान देना चाहिए। बहुत सी ऐसी एनवायरमेंटल रिस्क हैं, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, नॉइज पॉल्यूशन हो, एयर पॉल्यूशन, ये तो छोटी मोटी चीजें जो आपने पढ़ी हुई हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये कितनी ज्यादा ग्रेव प्रॉब्लम्स हैं सोसाइटी के लिए, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम इनकी तरफ ध्यान दें और ऐसी प्रॉब्लम्स को हम खत्म करें, नहीं तो एक दिन क्या होगा ना सोसाइटी बचेगी ना पूरा वर्ल्ड बचेगा। क्लियर है? मतलब इतनी ज्यादा ग्रेव प्रॉब्लम्स है, तो उन प्रॉब्लम्स के बारे में हम पढ़ें, उन्हें हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं इसके बारे में हम पढ़ें। And to address these crisis effectively we need a sociological framework for understanding why they occur and how they might be prevented और रिजॉल्व्ड। और इन सारे क्राइसिस को, इन सारे इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स को जो है आ, मतलब खत्म करने के लिए और साथ ही साथ में क्यों ये हो रही हैं, क्या कारण है और कैसे हम इन्हें खत्म कर सकते हैं, इसके लिए हमें कुछ स्टेप्स लेनी होगी। हमें इसे सोशियोलॉजिकल फ्रेमवर्क में समझना होगा, मतलब कि एक सोशियोलॉजिस्ट के व्यू पॉइंट से हमको समझना होगा कि ये प्रॉब्लम्स क्यों हो रही हैं, क्या इनके कारण है। सो बेसिकली इस चैप्टर में आप इकोलॉजी पढ़ने वाले हो। देखो आप पढ़ेंगे इसमें इकोलॉजी। इकोलॉजी क्या होती है, ये सोसाइटी से किस तरह से जो है रिलेटेड है, ह्यूमंस की क्या रिलेशनशिप है एक एनवायरनमेंट के साथ में, major environmental problems, major environmental problems जो होंगी, जैसे आपकी ग्लोबल वार्मिंग हो गई, साथ ही साथ में इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। मैन मेड डिजास्टर्स क्या होते हैं, मतलब मैन मेड जो है किस तरह से पॉल्यूशंस होती हैं, किस तरह से जो है मतलब इन्वायरमेंट को अफेक्ट किया जाता है, नेचुरल कौन कौन सी कैलेमिटीज होती है, बहुत सारा कुछ जो है हम यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। Then the most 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 important topic जो आप यहाँ पर पढ़ने वाले हैं वो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। देखो सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक ऐसा इशू है जो ना केवल आपको आज काम आने वाला है, आप आगे कितना भी स्टडी कर लो, हायर स्टडीज मतलब आप जब करोगे, आप कॉलेज में चले जाओगे, ग्रेजुएशन हो, पोस्ट ग्रेजुएशन हो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसका जो स्कोप है वो सिर्फ नेशनल लेवल पर नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर है। तो किसी भी चीज में ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसका नॉलेज भी आपको होना ही चाहिए। सो बेसिकली हम यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट को भी पढ़ने वाले हैं। एंड ये तो मैंने आपको बहुत शॉर्ट में बता दिया, रिलेटेड बहुत सारे टर्म्स को, बहुत सारे एस्पेक्ट्स को हम यहाँ पर जो है पढ़ेंगे, उनको आंसर करेंगे। एंड then finally हम इन सभी का एक जो है सोसाइटी के साथ में क्या एक रिलेशनशिप है उसे समझने वाले हैं। क्लियर है? आ गया यहाँ तक समझ में? I hope इतने में कोई भी डाउट नहीं होगा कि बेसिकली ये चैप्टर किस एक चीज को लेके है, क्या हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, लाइक एनवायरनमेंट और सोसाइटी क्या तालमेल होने वाला है, सो क्या होने वाला है तालमेल, कैसे दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, क्या रिलेशनशिप है, ये सारा कुछ हम डिटेल में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। हमारे नेक्स्ट लेक्चर में हम इकोलॉजी एंड सोसाइटी को पढ़ेंगे, मतलब इकोलॉजी और सोसाइटी एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है। यहाँ पर हमने एक इंट्रोडक्शन देख लिया चैप्टर का कि आप क्या सारी चीजें इसके अंदर पढ़ने वाले हो।
कैसे Environment Society एक दूसरे के साथ में रिलेटेड होते हैं, वो आपको समझ में आ गया होगा। देखो जब एक मतलब ओवरव्यू समझ में आ जाता है ना तो सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप जब भी कोई न्यू चैप्टर आपका स्टार्ट होता है या कोई न्यू टीचर आपको पढ़ाने आ जाती है, ठीक है, अब जब आप उन न्यू टीचर के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हो, थोड़ा बहुत समझ आते हो, तो फिर आप उनके नेचर को समझ आते हो कि अच्छा ये मैम जो है ये ऐसी हैं, इनका ऐसा नेचर है, ये इस तरीके से जो है बात करती है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये चैप्टर को भी ऐसे ही समझो कि आपको जस्ट इसके बारे में आपने समझ लिया इंट्रोडक्शन में, अब आप धीरे-धीरे उन, उस पूरे चैप्टर को बहुत आसानी से समझ जाओगे, बहुत इजीली हर एक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा, कोई भी डाउट नहीं होगा, इसकी गारंटी मेरी है। और अगर डाउट आता भी है तो सबसे सिंपल है, कमेंट सेक्शन में बता दो हमें इस एक चीज में डाउट आ रहा है, मैं आपको उसमें आंसर कर दूंगी। क्लियर है? I hope कोई डाउट नहीं होगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछो। और अब एक और चीज कि देखो Magnet Brains की वेबसाइट को कैसे एक्सेस कर सकते हो। यूट्यूब पर तो आपको सारे वीडियोस मिल ही जाते हैं, प्लेलिस्ट में जाके आप Magnet Brains पर जाओगे, चैनल पे जाओगे, प्लेलिस्ट में जाओगे, सारे वीडियोस आपको सीक्वेंस वाइज मिलेंगे, क्लास वाइज मिलेंगे, बुक वाइज मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। Magnet Brains का जो है प्ले स्टोर पे अपना ऐप है Magnet Brains, वो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, उस पर भी आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे इजीली। अब किसी को वेबसाइट से पढ़ना है उस पर भी आपको बहुत सारी चीज मिलेगी, तो जस्ट कुछ भी नहीं करना, गूगल पे जाना है, एंटर करना है W W W dot magnet brains dot com. जैसे ये एंटर करोगे ये आपके सामने Magnet Brains education platform open होगा। स्क्रॉल करोगे देखोगे यहाँ पे Kindergarten से लेके 12th class तक के सभी क्लासेस के सभी कोर्सेज के वीडियोस अवेलेबल हैं। Like for example one shot revision, term two exam और एक्स्ट्रा लर्निंग हो गया, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपको जो भी क्लास जो भी कोर्स स्टडी करना है जस्ट उस पर क्लिक किया, क्लास कोर्स से रिलेटेड ये आ गए सारे सब्जेक्ट के वीडियोस। आपको जो भी सब्जेक्ट स्टडी करना है वॉच नाउ पे क्लिक करना, सब्जेक्ट से रिलेटेड यहाँ आ जाएंगे चैप्टर वाइज वीडियोस। चैप्टर पे क्लिक करोगे सभी टॉपिक्स आ जाएंगे चैप्टर से रिलेटेड, सभी के आगे वॉच नाउ का बटन होगा, वॉच नाउ पे क्लिक किया और ये वीडियो ओपन। अब यहाँ बढ़िया से पढ़ो, कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करो। आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है नेक्स्ट वीडियो पर क्लिक करो, ये नहीं देखना है कुछ और देखना है यहाँ से कैंसिल कर दो। सो, बहुत ही इजीली Magnet Brains की वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। और देखो एक और चीज कि Magnet Brains का अपना खुद का हिंदी मीडियम चैनल भी है, that is Magnet Brains Hindi. So यहाँ पर आपको सभी लेक्चर्स मिलेंगे हिंदी मीडियम में। अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को, जिसे भी जरूरत है हिंदी मीडियम में जो लोग पढ़ते हैं उन्हें बता दो कि Magnet Brains का हिंदी जो चैनल है आप उसको सब्सक्राइब कर दो और इजीली सारे कंसेप्ट को क्लियर कर लो, क्योंकि यहाँ आपको क्या मिलता है hundred percent free online education. So अब जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you very much.